हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इंटरमीडिएट बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे पर चर्चा करेंगे जो आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। शुक्राणु को सीधे अंडाणु में प्रवेश करने की तकनीक क्या कहलाती है? ध्यान दीजिए, शुक्राणु को सीधे अंडाणु में, मतलब डायरेक्ट अंडाणु में शुक्राणु का प्रवेश करा दिया जाए तो इस तकनीक को क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं आई सी एस आई। क्या कहते हैं इसे? आई सी एस आई। आठ कोशिकीय भ्रूण को फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित करने की विधि क्या कहलाती है? आठ कोशिकीय भ्रूण है, उसको हम अंडवाहिनी या फैलोपियन नलिका में ट्रांसफर कर रहे हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं? तो इसे हम जेड आई एफ टी कहते हैं, जेड आई एफ टी। इसको भी आप ऐसे याद कर लीजिए, फिर इनके फुल फॉर्म हम नेक्स्ट वीडियो पर बताएंगे। चिकित्सीय सगर्भता समापन को कानूनी स्वीकृति प्रदान की गई थी, ठीक, इसको हम कहते हैं मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। चिकित्सीय सगर्भता समापन को कानूनी स्वीकृति किस सन में प्रदान की गई थी? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रदान की गई थी। अंडाणु के निषेचन को रोकने का उपयुक्त तरीका क्या होता है? अंडाणु के निषेचन को रोकने का उपयुक्त तरीका क्या होता है? तो बंध्यकरण, हार्मोनल गर्भ निरोधन और अवरोधक युक्तियां। ठीक, तो ये तीन हेडिंग है यहाँ पर, बंध्यकरण, हार्मोनल गर्भ निरोधन और अवरोधक युक्तियां, ये अंडाणु के निषेचन को रोकने के प्रभावी तरीके होते हैं। कॉपर टी किसको रोकती है? तो कॉपर टी निषेचन को रोकती है। गर्भ निरोधक गोलियां बनी होती हैं, मतलब यहां पर यह है कि गर्भ निरोधक गोलियों में कौन से रसायन पाए जाते हैं, तो प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन ये यहां पर मिले होते हैं गर्भ निरोधक गोलियों में। पुरुष की नसबंदी को क्या कहते हैं? पुरुष की नसबंदी को वैसेक्टॉमी कहते हैं। और महिला की नसबंदी को क्या कहते हैं? महिला की नसबंदी को ट्यूबेक्टॉमी कहते हैं। और ये जो हैं ये परिवार नियोजन की स्थायी विधियां होती हैं। नेक्स्ट है, सगर्भता का चिकित्सीय समापन या एम टी पी कब सुरक्षित माना जाता है? तो ये प्रथम तिमाही में, प्रथम तिमाही में इसको हम प्रथम तिमाही तक एम टी पी करवा लेना चाहिए, तीन महीने के पहले पहले। यौन संचारित रोग एस टी डी।
ये कौन कौन से हैं? तो गोनोरिया और सिफिलिस। अच्छा, ये दोनों जीवाणु जनित रोग होते हैं। ठीक, गोनोरिया और सिफिलिस जो हैं ये जीवाणु जनित रोग होते हैं। सहेली एक गर्भ निरोधक गोली है, यह खोजी गई, ये इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन है। लखनऊ में स्थित सीडीआरआई द्वारा, लखनऊ में स्थित सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा सहेली गर्भ निरोधक खोली गई, मतलब खोजी गई थी। जनसंख्या का तीव्र गति से बढ़ना ये क्या कहलाता है? तो जनसंख्या का तीव्र गति से बढ़ना जनसंख्या विस्फोट कहलाया करता है। आईयूडी का पूरा नाम क्या है? इंट्रा यूटेराइन डिवाइस। फिर सुनिए, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस या अंतःगर्भाशयी युक्ति। तो अंतःगर्भाशयी युक्तियां कौन सी होती हैं? लूप है, तांबा मोचक आईयूडी है, हार्मोन मोचक आईयूडी है। तो इनको याद रखना, ये भी एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइनें हैं। Copper T, copper seven, multi load 375 copper T, ये क्या है? ये तांबा मोचक आईयूडी होती हैं। क्या है? तांबा मोचक आईयूडी। एलएनजी ट्वेंटी ये क्या है? ये हार्मोन मोचक आईयूडी है। तो ये इंपॉर्टेंट है। हार्मोन मोचक आईयूडी का नाम पूछे तो एलएनजी ट्वेंटी और तांबा मोचक आईयूडी का नाम पूछे तो कॉपर टी, कॉपर सेवन और मल्टी लोड 375 कॉपर टी। नेक्स्ट है, आरसीएच का पूरा नाम क्या है? तो reproductive and child health care programme, R C और एच। तो reproductive and child health care programme ये आरसीएच का पूरा नाम है। जनन स्वास्थ्य क्या होता है? तो डब्ल्यू एच ओ ने जनन स्वास्थ्य की परिभाषा बताई है कि शारीरिक रूप से स्वस्थ हो व्यक्ति, भावनात्मक रूप से स्वस्थ हो, व्यवहारात्मक रूप से स्वस्थ हो और सामाजिक रूप से स्वस्थ हो, इन चार पहलुओं में वो स्वस्थ है तो इसको हम जनन स्वास्थ्य मानते हैं पूरा। ठीक, ये डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग है। शिशु के जन्म से पूर्व की जांच विधि है, मतलब शिशु के जन्म से पूर्व की जांच विधि क्या कहलाती है? तो इसको उल्बवेधन या एमनियोसेंटेसिस तकनीक कहते हैं। एच आई वी का पूरा नाम क्या है? तो एच आई वी का पूरा नाम ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस होता है।
नेक्स्ट है पात्रे निषेचन या आईवीएफ। पात्रे निषेचन या आईवीएफ ये क्या है? तो ये प्रयोगशाला में होने वाला निषेचन होता है। ठीक, प्रयोगशाला में होने वाला निषेचन ये पात्रे निषेचन या आईवीएफ कहलाता है। पात्रे निषेचन के फलस्वरूप बने बत्तीस कोशिकीय भ्रूण को गर्भाशय में स्थानांतरित करने की तकनीक ये क्या कहलाती है? तो इसे हम आईयूटी कहते हैं, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं।